धरम पाल जी आपकी धान की फसलों का तो जवाब नहीं हर साल पूरे गाउं से बहतर फसल आपकी होती है कुछ तो राज हमें भी वताईए आखे कहां जाकर मन्नत मांगते हैं अरे सत्पाल हम सब किसान भाईयों के लिए तो गर में ही पूजा है और हमारी मेहनत ही मन्नत है पर धरम भाई मेहनत तो गाउं का हर किसान करता है पर हम इधर भूरा पत्ती ठिड़ों से लड़ते रह जाते हैं और आप हर कटाई के मौसम में चैंपियन बन जाते हैं भाई सत्पाल मैं मेहनत के साथ साथ अपने दोस्त पर भी विश्वास रखता हूं अरे धन्यवाद भाई पर हम तो आपकी कोई मदद करते नहीं है अरे मेरे भूले पाल बाल गुपाल मैं इसकी बात कर रहा हूँ यह प्रख्यात HPM Chemicals and Fertilizers Limited द्वारा निर्मेट दमदार अंतर प्रवाही कित नाशक पाइमेट्रू प्लास जो धान में आने वाले भूरा पत्ती तिड़ा की रोग ठाम करता है अच्छा तो ये है आपका दोस्त कीट नाशकों का इस्तमाल तो हम भी करते हैं पर भूरा पत्ती तिड़ों जैसे कीट तो बड़े जिद्धी होते हैं वो कहां मानते हैं ऐसे कीट नाशकों को पाइमेट्रो प्लस दूसरे कीट नाश्यकों की तुलना में अधिक उन्नत और कारगर है। इसका अत्याधोनिक फॉर्मिला पौधे के तने पत्तियों और जड़ों तक पहुँचता है और उन कीटों को भी खत्म कर देता है जो छिड़काओ के समय इसके सीधे संपर्क में न संबी सुरक्षा। धर्मपाल भाई ये तो बड़े कमाल का कीट नाशक है। अच्छा ये बताईए इसका इस्तमाल कब और कैसे करते हैं। अरे इसे इस्तमाल करना बेहदासान है। इसका 120 ग्राम प्रती एकड के हिसाब से 200 लिटर पानी में घोल कर स्प्रे करना और मज़दार बात ये किसका इस्तमाल सिर्फ दो बार ही करना होता है। पहला स्प्रे गभोट अवस्था में और दूसरा स्प्रे बारा से पंदरा दिनों बाद। अरे वाह ये तो बड़े काम की बात बताई आपने। बताओ परेशानी का हल यहां आपके पास था और मैं न जाने कहां कहां भटक रहा था। बगल में छोरा, शेहर में डिंडोरा। चलो इसी बहाने तुम्हे में सुम्र में छोरा तो नजर आया।